गाओं में वो समुदाय में महिलाओं पर अत्याचार करना एक आमसी बात हो चुकी है। इसी ही एक गटना उदेपूर जिल्ले के बिलो के बेदला के गाओं में देखने को मिली। बिल समाज की देलवाड़ा की एक महिला मीरा भाई गमेती जिनकी शादी उदेपूर बिलो के बेदला करवाई गी जिनके वर्तमान में दो लड़के वो एक लड़की है मीरा भui अपने परीबार के कारीकरणों में बाग लेने के लिए देलोड़ा अपने माता-बिता के गजर आई मीरा भउअ पती ने शराब पीकर मीरा भई को ससरा लेकर चले गए जहांएंपर मीरा भई के साथ मार पेड की गई मैंने टटो की मारी ज़ा मोठे पापा ममी पापारी लाया ज़ा ज़ा मोठे परी आई कटेगड़ नहीं? मौरा में लोडर हर्या बापा मारने लगे ममी को अचानक आके रातों से नुपके से सबसे मारने लगे महाम ने भी थोड़ा निकाम बहुत क्वाजिट की दारूपी रखी थी श्राप मेरे को भी मेजुको भी मारा मेरा भाई की माता सुंदरी भाई ने उन्हें थाने लेकर अपनी सारी कटना सुनाई पुलीस ने उनके खिलाब कोई कर वे ने की और उन्हें देलोला जाने के लिए कहा बारे वजा मेरे लड़की ने मुगरह ली नाई वो उसके दूसरे दिन मेरा भाई के पती ने शराब पी कर अपने ही पडोसी का कतल कर दिया तब जाके पुलीस ने उन्हें हिरास्त मे लिया जहां पर एक माईला की दोरा की कि गल्ती की सजा उसमाहिला उसके पुरी परिवाarat बूगतनी पड़ी गावन ईसमोधाय ने मिलकर, उसमाहिला के पुरी परिवार को गावन से बाहर कर लिया वह क्यों ने रिवा देरा आपने वे अठ्यें? अध्यों के ऐला सका आद्मि मॉर्या रिवा रिवार धो पुलिस के पास गहे हैं तो क्या बोला उन्होंगे? उन्होंगे बोला आपके पिताजी करके जाते हैं, आप आप आ जाते हैं फिर इसा नहीं चलता है उसने और डाटा अब वो चाहती है कि उन्हें बापिस गाउं में जाने दिया जाए ताकि वो मजदूरी कर अपने बच्चों का गुजरा कर सके कानून बेष्टा अगर सभी तरह से काम करें तो भारत में बढ़ती माहिलाओं इंसाओं गटनाओं को रोका जा सकता है मैं पुलीस से निवदन करता हूँ कि मीरा भाय गमेती का उसके गाउं में जाने के लिए उच्चित प्यवस्ता करें वो से पुरी सुरिशाद है ताकि समुदाए वो गाउं के तरफ से उसके साथ कोई अनूनी गटना ना करते मैं शंबुरास्तावर आजिस्तान के रासमन जेले के देलड़ा गाउं से इंडिया अन्हट के लिए